नमस्कार दोस्तों, Techno Cad tutorial classes में आपका स्वागत है। दोस्तों आज से आज मैं फिर से हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ जो SolidWorks से रिलेटेड है। दोस्तों मेरा जो टॉपिक चल रहा था mechanical mate से, mechanical mates lecture twenty seven and hinge mate. जो दोस्तों जो mechanical mates का पार्ट्स है ये सेवन टाइप्स के होते हैं। जो पहला पार्ट्स है कैम मेट, जो कैम मेट को मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ इससे पहले वाले वीडियो में। ये नेक्स्ट वीडियो है जो मैकेनिकल मेट का नेक्स्ट टॉपिक। तो दोस्तों आज मैं hinge mate के बारे में एक्सप्लेन करूंगा डिटेल से। दोस्तों मेरे वीडियो को देखते रहें लास्ट तक। अगर आप बीच में ही थोड़ा सा देखकर छोड़ दे दे रहे हैं तो आपको समझ में नहीं आएगा कि कैसे इसको मेट किया जाता है। तो दोस्तों चलते हैं SolidWorks में। बेसिकली hinge mate का यूज कहाँ पे किया जाता है, कैसे किया जाता है और क्यों किया जाता है। hinge mate दो पार्ट्स होती है, ये top face and bottom face. ये दोनों को एक दूसरे के साथ मैकेनिकल मेट के हेल्प से मेट किया जाता है। बेसिकली इसका यूज किया जाता है दरवाजे में, खिड़कियां में। जो खिड़की का जो पल्ला होता है उसको अटैच करने के लिए एक दूसरे से कनेक्ट किया जाता है, जो आप आसानी से ओपन और क्लोज कर सकते हैं। जो पहला पार्ट अटैच रहता है, दूसरा पार्ट ओपन क्लोज होता रहता है। तो दोस्तों चलते हैं इसको SolidWorks में कैसे बनाएं और कैसे इसको मेट करें। तो दोस्तों इसके लिए पहले दो पार्ट बनाया जाता है। तो सबसे पहले अगर आप ऑब्जेक्ट बनाए हुए हैं दो पार्ट, अगर नहीं बनाए हुए हैं तो चलते हैं उसको बनाते हैं कैसे बनेगा। न्यू में जाके एक फाइल क्रिएट करेंगे और उसके साथ एक रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे। रेक्टेंगल ड्रॉ करके hundred M M and three M M एक सर्कल ड्रॉ करते हैं। दोस्तों सर्कल का डायमेंशन एट एम एम दे देते हैं और सर्कल और ये पॉइंट को कोइंसिडेंट कर देते हैं। ऑफसेट दो एम एम, रिवर्स दो एम एम ज़्यादा हो जाएंगे, वन एम एम लेते हैं। और ये जो थिकनेस है इसको one point five M M करते हैं। दोस्तों अब इसको ट्रिम करते हैं। ट्रिम ये पार्ट्स को करना है, ये पार्ट्स को करना है और ये पार्ट्स को कर देते हैं।
थोड़ा सा बैक जाएंगे, एक लाइन और ड्रॉ करना है, इसका आप डायमेंशन दे दें two M M and trim कर दें। ये पार्ट्स, ये पार्ट्स, ये पार्ट्स और ये पार्ट्स, इसको भी आप ट्रिम कर दें। ट्रिम करने के बाद आप ये पहला पार्ट्स बन गया। दोस्तों इसको कैसे जो हिंज मेट के लिए कट किया जाता है, ये एक दो तीन चार पाँच छः एक सात, जो ऊपर वाले फेस है उसके लिए एक दो तीन पार्ट कट करना है, नीचे वाले फेस के लिए सॉरी ऊपर वाले फेस के लिए चार पार्ट कट कट करना है, एक दो तीन चार, और नीचे वाले फेस के लिए एक दो तीन, तीन पार्ट कट करना है। तो दोस्तों यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे एक दो तीन एंड चार, यहाँ से डायमेंशन दे देते हैं फिफ्टी एम एम। तो दोस्तों ये पार्ट हो गया तैयार। अब इसको ट्वेंटी एम एम एक्सट्रूड करेंगे, एक्सट्रूड कट, दोस्तों ये कट कट हो गया। तो बेसिकली हिंज के लिए ऐसे पार्ट बनाया जाता है। तो चलते हैं दोस्तों, इसको मेट कैसे किया जाता है, इसी को मैं दो कॉपी कर दूंगा या एक अलग बनाऊंगा। तो चलते हैं, इसको सेव कर दें पार्ट वन के नाम से। मेट में असेंबली में जाएं। असेंबली में जाने के बाद मैंने पार्ट वन बनाया हूँ, बट ऑलरेडी मैं दो बना चुका हूँ, part one and part two. तो वन को मैं क्लिक करके मैं एक एग्जांपल दिया हूँ आपको कि ऐसे ऑब्जेक्ट बनाया जाता है, क्योंकि ये पार्ट बनाने में ज़्यादा टाइम लग सकता है, इसलिए मैं पहले से पार्ट बना चुका हूँ। चलते हैं दोस्तों, इसको मेट करेंगे। ये पहला पार्ट हो गया और दूसरा पार्ट को यही से लूँगा और इसको कैसे भी आप रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मूव का ऑप्शन है, रोटेट का ऑप्शन है, रोटेट कर सकते हैं। रोटेट करके इसको मेट कर दें, सिंपल मेट। सिंपल मेट है ये, एक रेफरेंस के लिए लिया हूँ, बट इसका कोई यूज नहीं, आप डिलीट कर दें फिर बाद में। अब चलते हैं दोस्तों मैकेनिकल मेट। मेट पे क्लिक करें। मेट पे क्लिक करने के बाद mechanical mates में जाएं। मैकेनिकल मेट्स में जाने के बाद हिंज पे हिंज पे क्लिक करें तो यहाँ पे दो ऑप्शन है। दो ऑप्शन, पहला ऑप्शन जो सेकेंड ऑप्शन है, सेकेंड ऑप्शन में ये दोनों आप सिलेक्ट करें एंड फर्स्ट ऑप्शन में ये और ये पार्ट को सिलेक्ट करें। ये अटैच हो गया है दोस्तों, देख सकते हैं। उसके बाद ओके कर दें। अब इसमें देखने को आपको मिलेगा कि एक पार्ट जो फिक्स है, पार्ट फिक्स है वो रोटेट नहीं होगा, बट जो पार्ट फिक्स नहीं है वो रोटेट करेगा। दोस्तों ये रहा hinge mate का कमाल। हिंज hinge mate बेसिकली इसी तरीका से बनाया जाता है। इसका कलर आप चेंज कर दें।
जो भी कलर देना है आप दे दें। अब ये तो मेरा फिक्स है, ये ऑब्जेक्ट फिक्स है, बट ये रोटेट रोटेट कर रहा है। तो दोस्तों ये रहा हिंज hinge mate.
तो दोस्तों इस वीडियो को इस वीडियो में आपको जो भी लगे, जो भी डाउट हो, आप हमें मेरे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। जो भी सॉल्यूशन हो मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। दोस्तों।